हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं JK LAKSHMI CEMENT के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे आज की इस वीडियो में। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। JK LAKSHMI CEMENT की बात करें तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारा का सारा रिजल्ट्स के अंदर अमाउंट है वो करोड़ में बताया गया है। स्टैंडर्ड एंड कंसोलिडेटेड दोनों प्रकार का रिजल्ट है। हम बात करने वाले हैं इस कंपनी के स्टैंडर्ड रिजल्ट के बारे में। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के रिजल्ट्स को कंपेयर करेंगे। कंपनी के यहाँ पर से इनकम से शुरुआत कर लेते हैं। तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर देखने को मिलता है one thousand three hundred twenty four point zero six crore rupees का। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर कंपनी के जो नेट इनकम है वो यहाँ पर से गिरावट होती हुई नजर आ रही है। बाकी इस कंपनी के पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर purchase of stock in trade and भाई बहुत सारी जगह पर कंपनी के अलग अलग एक्सपेंसेस देखने को मिलता है। बाकी कंपनी के टोटल एक्सपेंस की बात करें तो one thousand two hundred thirty four point seven one crore rupees का कंपनी का टोटल एक्सपेंस है। कंपनी की इनकम गिरी है, कंपनी के एक्सपेंस भी गिरते हुए नजर आ जाता है। बाकी कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंशनल आइटम काटने के बाद कंपनी के पास नेट प्रॉफिट बचता हुआ नजर आ रहा है, वो है यहाँ पर से इस क्वार्टर के अंदर fifty eight point ninety seven rupee fifty eight point ninety seven crore rupees का क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर। और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के जो प्रॉफिट्स है वो यहाँ पर से बढ़ते हुए नजर आ रहा है, सॉरी कम होते हुए नजर आ रहा है। पर गिरावट पर डरने की ज़रूरत नहीं है। सीमेंट स्टॉक यहाँ पर ऐसा एक सेक्टर है ना, ये जो पूरा सेक्टर है वो पूरा यहाँ पर से वॉलेटाइल सेक्टर है। मतलब यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा सीमेंट कंपनियों के अंदर बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी वॉलेटिलिटी रहती है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर से वॉलेटिलिटी से मतलब डर जाते हो या आप लोग लगता है कि यार वॉलेटिलिटी यहाँ पर मेरे को पसंद नहीं है, तो आप लोग इस सेक्टर से दूर रह सकते हो। बाकी ये कंपनी का यहाँ पर से नेचर है, यहाँ पर ये सेक्टर का पूरा नेचर देखने को मिलता है, ठीक है। बाकी इस कंपनी के यहाँ पर से फाइव पॉइंट जीरो वन रुपीज़ का कंपनी का ई पी एस चलता हुआ नजर आ रहा है, जो क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कम होता हुआ नजर आ जाता है। बाकी ओवरऑल रिजल्ट इस कंपनी के बहुत ही ज़्यादा खराब आते हुए नजर आ रहा है। खराब रिजल्ट के चलते आप लोगों को घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। कंपनी के शेयर में यहाँ पर से थोड़े बहुत प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। कंपनी के शेयर में जो आप लोगों को प्रॉफिट बुकिंग करना है तो करंट लेवल के ऊपर भी कर सकते हो। बाकी यहाँ पर six hundred seventy four rupees का लेवल है, उसके साथ साथ seven hundred fifty two rupees का लेवल है, जहाँ पर आप लोग कंपनी के शेयर में प्रॉफिट बुक कर सकते हो। खरीदारी करनी है तो five hundred twenty seven rupees का level, four hundred fifty four rupees का लेवल और three hundred seventy eight rupees का लेवल है, जहाँ पर कंपनी के शेयर में प्रॉफिट बुक करके भी चल सकते हो। तो ये है पूरे खरीदारी करने का लेवल, ये है आ, सेलिंग लेवल, ठीक है। तो ये था हमारा ओपिनियन यहाँ पर लक्स JK LAKSHMI CEMENT को लेकर। बाकी वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye.